नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में है मध्य प्रदेश सरकार की महत्वपूर्ण योजनाएँ। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इसमें पहले लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई ग्रामीण विकास संबंधित योजनाएँ। दोस्तों, इसमें पहली योजना ली है सुदामा शिष्यवृत्ति योजना। दोस्तों, यह 2009-10 में प्रारंभ हुई थी। इस योजना का उद्देश्य उत्कृष्ट विद्यालयों में अध्ययन करने वाले सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को पाँच सौ रुपये प्रति माह छात्रवृत्ति के रूप में दी जाएगी। दोस्तों, इनके लिए वही छात्र पात्र होंगे जिनके अभिभावक की आय चौवन हज़ार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। उनके लिए मिलेगी ये सुदामा शिष्यवृत्ति योजना का लाभ। दोस्तों, अगली योजना है doctor A P J Abdul Kalam मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना। दोस्तों, यह भी 2009-10 में प्रारंभ हुई थी। इस योजना के तहत प्रत्येक जिले के शासकीय विद्यालयों को कक्षा बारहवीं में सर्वाधिक अंक प्राप्त कर उत्तीर्ण होने वाले प्रत्येक संकाय के सामान्य वर्ग के निर्धन छात्र छात्राओं को पाँच हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि दी जाती है। इस योजना की पात्रता के लिए छात्र की माता पिता की वार्षिक आय चौवन हज़ार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, चलते हैं अगली योजना पर। अगली योजना है पंच परमेश्वर योजना। दोस्तों, पंच परमेश्वर योजना यह 11 जनवरी 2012 को प्रारंभ हुई थी। यह प्रदेश में ग्रामीण अधोसंरचना विकास हेतु ग्राम पंचायत को एक मुक्त राशि उपलब्ध कराने हेतु के लिए बनाई गई थी। इस योजना के अंतर्गत 2000 तक की जनसंख्या वाली ग्राम पंचायतों को पाँच लाख रुपए और 2000 से 5000 जनसंख्या वाली ग्राम पंचायतों को आठ लाख रुपए एवं 5000 से 10000 जनसंख्या वाली पंचायतों को 10 लाख रुपए तक की एक मुक्त राशि प्रदान की जाती है, जिससे वह अपना विकास कर सकें। दोस्तों, अगली योजना है मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना। दोस्तों, यह अप्रैल 2010 में प्रारंभ हुई थी। दोस्तों, इसे प्रदेश के उन गांवों में पक्की सड़कें का निर्माण कराना है जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत नहीं आती। दोस्तों, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत जो भी सड़क का निर्माण नहीं होता, वह निर्माण मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत होता है और इसकी शुरुआत अप्रैल 2010 में हुई थी।
इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के ऐसे गांव जो सामान्य क्षेत्र में 500 आबादी एवं आदिवासी क्षेत्र में 250 आबादी है, ऐसे गांव में वह बारहमासी पक्की सड़कें का निर्माण किया जाता किया जा रहा है ताकि उनको बरसात में भी परेशानी ना हो। तो दोस्तों इतनी आबादी वाले 500 आबादी या फिर आदिवासी की 250 आबादी के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का कार्य नहीं होता। यहाँ पर मुख्यमंत्री छोटी सड़कें डलवाते हैं। चलते हैं दोस्तों अगली योजना की बात करते हैं। अगली योजना है मुख्यमंत्री कन्यादान योजना। दोस्तों इस योजना को तो सब कोई जानते हैं और यह सबसे पॉपुलर योजना है। यह अप्रैल 2006 में स्टार्ट हुई थी मुख्यमंत्री कन्यादान योजना। इससे इसका गरीब गरीब निर्धारित विधवा परित्यक्ता के विवाह हेतु सहायता प्रदान की जाती है। इस योजना के अंतर्गत प्रति जोड़ा या दंपति को पच्चीस हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। तो इसके बाद अगली योजना है मुख्यमंत्री निकाह योजना। दोस्तों यह मध्य प्रदेश की मुस्लिम समुदाय की गरीब गरीब विधवा या परि परित्यक्ता का निकाह हेतु आर्थिक सहायता प्रदान करना है। इस योजना के अंतर्गत निकाह के वर वधु को पच्चीस हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। इसके बाद अगली योजना है जावली योजना। दोस्तों जावली योजना 2004 में स्टार्ट हुई थी और यह मध्य प्रदेश में बेड़िया, बाछड़ा और सांसी जनजाति की महिलाओं व बच्चों के उत्थान के लिए पुनर्वास एवं सहायता प्रदान करने हेतु यह योजना चलाई गई थी। इसके बाद चलते हैं अगली योजना के बाद। अगली योजना है दोस्तों यह है रुक जाना नहीं। दोस्तों इस योजना से बहुत सारे विद्यार्थियों को लाभ पहुंचा है। यह योजना रुक जाना नहीं दसवीं व बारहवीं में असफल रहे छात्राओं को फिर से एक मौका देता है, जिससे वह अपना लक्ष्य प्राप्त कर सकें। उसके बाद अगली योजना है मुख्यमंत्री मेधावी छात्र योजना। इस योजना के तहत बारहवीं में पास होने वाले विद्यार्थियों को उच्च शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश लेने पर पूरी फीस माफ़ होती है। इसके बाद अगली योजना है दीनदयाल रसोई योजना। इसका उद्देश्य है दोस्तों गरीबी नागरिक को पाँच तक भोजन प्रदान करना है। मतलब दोस्तों यह पाँच रुपये में भर पेट भोजन प्रदान करने के लिए यह दीनदयाल रसोई योजना चलाई गई थी। इसके बाद अगली योजना है मिशन इंद्रधनुष अभियान। मिशन इंद्रधनुष अभियान गर्भवती माता व बच्चों के टीकाकरण सुनिश्चित कराने के लिए यह योजना शुरू की गई थी।
और दोस्तों अगली योजना है अंतरा योजना। यह योजना बच्चों में अंतर रखने को व बढ़ती हुई जनसंख्या को रोकने के लिए यह योजना प्रारंभ की गई थी ताकि ज़्यादा पॉपुलर ना हो। चलते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगली योजना है भूमि शिल्प योजना। यह 2010 में प्रारंभ हुई थी भूमि शिल्प योजना। इसका लक्ष्य था प्रदेश के सभी जिलों के सभी गाँव में मेड़ विहीन खेतों में व्यापक पैमाने व मेढक बाँध का कार्य करना। दोस्तों इसके बाद अगली योजना है मुख्यमंत्री कृषक जीवन कल्याण योजना। यह 2008 में प्रारंभ हुई थी। इसका उद्देश्य था प्रदेश के कृषि संबंधी कार्यों से जुड़े सभी लोगों को दुर्घटना होने पर आर्थिक सहायता प्रदान करना था। इसके बाद अगली योजना है महिला किसान शक्तिकरण परियोजना। यह इसका प्रारंभ 2012 में हुआ था और इसका उद्देश्य है प्रदेश में कृषि क्षेत्र से जुड़ी महिलाओं की स्थिति में बदलाव एवं सुधार में शक्तिकरण को बढ़ावा देना था। दोस्तों अगली योजना है फूड कूपन योजना। यह दोस्तों फूड कूपन योजना 2012 में प्रारंभ हुई थी। इसका उद्देश्य सार्वजनिक विवरण प्रणाली में कालाबाजारी रोककर पारदर्शी लाना था। इसके बाद अगली योजना के बारे में बात करते हैं। अगली योजना है जनश्री बीमा योजना। जनश्री बीमा योजना का शुभारंभ 2008 में हुआ था। इसका लक्ष्य था मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बीपीएल परिवारों की शहरी एवं ग्रामीण व्यक्तियों को जो मध्य प्रदेश शासन अन्य योजनाएँ जैसे आम आम आदमी पार्टी आम आदमी बीमा योजना, मुख्यमंत्री मजदूर सुरक्षा योजना में सम्मिलित नहीं है, उन लोगों के लिए जनश्री बीमा योजना प्रारंभ की गई थी, जो इन दोनों योजना में शामिल नहीं है, जैसे कि आम आदमी बीमा योजना, मुख्यमंत्री मजदूर सुरक्षा योजना। यदि इनमें नहीं है तो वह इसमें हो सकता है। इसके बाद अगली योजना है सौभाग्यवती योजना। सौभाग्यवती योजना का शुभारंभ 2012 में हुआ था। यह मध्य प्रदेश सरकार द्वारा अनुसूचित जाति की कन्याओं के विवाह हेतु सहयोग प्रदान करने के लिए बनाई गई थी। इसके बाद अगली योजना है जननी सुरक्षा योजना। जननी सुरक्षा योजना का शुभारंभ सितंबर 2006 में हुआ था। इसका लक्ष्य था प्रदेश में शिशु एवं मातृ मृत्यु दर में कमी लाने हेतु संस्थागत प्रसव को बढ़ावा देना एवं प्रसव सुविधा हेतु 24 घंटे वाहन के लिए परिवहन के लिए वाहन उपलब्ध कराना। और इसमें कुछ राशि भी प्रदान दी जाती है। अगली योजना है मुख्यमंत्री मजदूर संघ योजना। मुख्यमंत्री मजदूर संघ योजना का शुभारंभ एक नवंबर 2007 में हुआ था। यह दोस्तों मध्य प्रदेश के खेतीहर मजदूरों के जीवन बीमा सुरक्षा प्रदान करता है। इसके बाद चलते हैं अगली योजना पर। अगली योजना है उषा किरण योजना। उषा किरण योजना यह 2006 से 2000 2006-7 में प्रारंभ हुई थी। इसका उद्देश्य था महिला एवं 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों को घरेलू हिंसा से बचाने के लिए घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम 2006 के तहत राज्य सरकार द्वारा यह योजना आरंभ की गई। इसके बाद अगली योजना है जल अभिषेक अभियान। यह 2006 में प्रारंभ हुई थी जल अभिषेक अभियान। इसका उद्देश्य था प्रदेश में खेती एवं अन्य प्रयोजन हेतु जल का संरक्षण एवं संवर्धन करना। यह इसके बाद अगली योजना है बलराम ताल योजना। यह दोस्तों 25 मई 2007 को प्रारंभ हुई थी। इसका उद्देश्य था प्रदेश में वर्षा से प्रभावित जल की अधिकतम मात्रा खेतों में रोककर भू जल संवर्धन एवं फसल की सिंचाई सुविधा विकसित करना। यह दोस्तों इसमें एक था कि गवर एमपी गवर्नमेंट किसानों को पैसे देती है कि वो अपने गाँव में तालाब बनाए और अपने खेतों की सिंचाई करें। उसमें कुछ पचहत्तर परसेंट, सत्तर परसेंट राशि इसमें प्रदान की जाती है। आगे अगली योजना के बारे में बात करते हैं खेत तालाब योजना। दोस्तों यह भी बलराम ताल योजना से संबंधित है। यह मध्य प्रदेश में कृषि समग्र विकास के लिए सह सतही एवं भूमिगत जल की उपलब्धता को बढ़ावा देना था। दोस्तों इसके बाद अगली योजना के बारे में बात करते हैं। अगली योजना है दीनदयाल ग्राम योजना। दोस्तों दीनदयाल ग्राम योजना का शुभारंभ 25 सितंबर 2004 में हुआ था। इसका उद्देश्य था गाँव की आधारभूत अधोसंरचना विकास हेतु हर जिले के पाँच पाँच गाँव प्रति वर्ष चुनना, जिसके अंतर्गत यह विकास हो सके। इसके बाद अगली योजना है दीनदयाल समर्थ योजना। दीनदयाल समर्थ योजना का शुभारंभ 25 सितंबर 2004 को हुआ था। यह प्रदेश में मानसिक एवं शारीरिक रूप से निःशक्त लोगों को समाज की मुक्त धारा से जोड़ना एवं उन्हें हर प्रकार से समक्ष बनाना था। यह योजना का लक्ष्य था। इसके बाद अगली योजना है दीनदयाल चलित अस्पताल योजना। इसका शुभारंभ 2006 में हुआ था। इसका उद्देश्य था प्रदेश के दूरस्थ सभी एस सी एस टी क्षेत्रों में स्वस्थ स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराना था। इसके बाद अगली योजना है प्रतिभा किरण योजना। इसका शुभारंभ 2009 में हुआ था।
यह शहरी की बीपीएल परिवारों की बारहवीं कक्षा की छात्रा जिसने प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण किया है, किया हो, पात्र छात्रा के उच्च शिक्षा हेतु छात्रवृत्ति प्रदान दी जाती है। इसके बाद अगली योजना के बारे में बात करते हैं। अगली योजना है स्वामी विवेकानंद कैरियर योजना। स्वामी विवेकानंद कैरियर योजना का शुभारंभ 2005 में हुआ था। यह इसका उद्देश्य था प्रदेश की युवा बेरोजगार छात्राओं के लिए अनुभवी शिक्षा व मार्गदर्शन द्वारा कैरियर हेतु मार्गदर्शन उपलब्ध कराना। इसके बाद अगली योजना है गांव की बेटी योजना। इसका शुभारंभ 2005 में हुआ था। इसका लक्ष्य था प्रत्येक गांव में बारहवीं कक्षा में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण छात्राओं को उच्च शिक्षा हेतु पाँच सौ रुपये प्रति माह से दस माह प्रति माह प्रति वर्ष पाँच हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति देना है। मतलब दस माह तक देती है पाँच सौ रुपये प्रति महीना के हिसाब से। और यह पात्रता वो रहेंगे जो छात्र गांव में रहकर ही बारहवीं कक्षा में प्रथम श्रेणी उत्तीर्ण हुई हों। ध्यान दोस्तों, यह गांव में रहकर बारहवीं में उत्तीर्ण रहा हो। इसके बाद अगले आगे बात करते हैं, अगली योजना है दीनदयाल रोजगार योजना। दोस्तों दीनदयाल योजना का शुभारंभ 25 सितंबर 2004 को हुआ था। यह मध्य प्रदेश के बेरोजगार युवाओं को स्वरोजगार की ओर प्रेरित करना था इसका उद्देश्य। इसके बाद अगली योजना के बारे में बात करते हैं दीनदयाल अंत्योदय उपचार योजना। इसका भी शुभारंभ 25 सितंबर 2004 को हुआ था। इसका लक्ष्य था बीपीएल एससी एसटी के शासकीय अस्पतालों में तीस हजार रुपये तक की प्रति वर्ष इलाज निःशुल्क किया जाएगा किया जाएगा। इसके बाद हाँ जी हाँ दोस्तों, यह दीनदयाल अंत्योदय उपचार योजना थी। यह तीस हजार रुपये तक का प्रति वर्ष निःशुल्क इलाज किया जाएगा एस सी एस टी के लिए या बी पी एल के लिए। इसके बाद अगली योजना के बारे में बात करते हैं। अगली योजना है मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना। यह इसका शुभारंभ तीन सितंबर 2012 में हुआ था। यह राज्य सरकार द्वारा प्रदेश की 60 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के व्यक्तियों को धार्मिक तीर्थ स्थलों की निःशुल्क यात्रा करवाने हेतु यह प्रारंभ की गई थी। यह हर बार अलग अलग तीर्थ स्थलों पर ट्रेन द्वारा भेजे जाते हैं। यहाँ पर हर जिले से साठ वर्ष की आयु के बाद। और दोस्तों अगली योजना है नर्मदा क्षिप्रा लिंक परियोजना। नर्मदा क्षिप्रा लिंक परियोजना की का शुभारंभ 2012 में हुआ था। यह दोस्तों मालवा क्षेत्र में पेयजल एवं सिंचाई हेतु नर्मदा नदी के जल को क्षिप्रा जल से मिलाकर जल उपलब्ध कराने हेतु यह योजना का प्रारंभ किया गया था। इसके बाद अगली योजना है एकलव्य शिक्षा विकास योजना। एकलव्य शिक्षा विकास योजना इसका शुभारंभ 2008 में हुआ था। इसका लक्ष्य था विदेशी विदेश में तेंदूपत्ता संग्राहकों की मेधावी छात्रों को उच्च शिक्षा हेतु प्रोत्साहन करना। दोस्तों इसके बाद चलते हैं अगली योजनाओं के बारे में। अगली अगली योजना है दोस्तों डॉक्टर श्याम श्यामा प्रसाद मुखर्जी छात्रवृत्ति योजना। दोस्तों इसके इसका शुभारंभ 21 सितंबर 2010 को हुआ था। इस यह प्रदेश के प्रतिभावान विद्यार्थियों के लिए उच्च शिक्षा के लिए प्रोत्साहन करना इसका उद्देश्य था। दोस्तों इसमें बारहवीं की कक्षा में 80 परसेंट या उससे अधिक अंक पाने वाले सभी वर्गों के विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति प्रदान दी जाती है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी छात्रवृत्ति योजना द्वारा। इसका शुभारंभ 21 सितंबर 2010 को हुआ था। और दोस्तों अगली योजना और इस वीडियो की लास्ट योजना लाडली लक्ष्मी योजना, इसका शुभारंभ अप्रैल 2007 में हुआ था। यह दोस्तों 1 जनवरी 2007 के बाद जन्मी प्रदेश की लड़कियों की शिक्षा एवं समग्र विकास हेतु सहायता प्रदान करने हेतु यह यह योजना चालू की गई थी। इसका लाभ लेने के लिए लड़की के माता पिता आयकरदाता की श्रेणी में नहीं आते हों। इस योजना के अंतर्गत पंजीकृत बालिका के नाम से प्रदेश सरकार लगातार पाँच वर्ष तक रुपये छः हज़ार रुपये राष्ट्रीय बचत पत्र आर्थिक कुल राशि तीस हज़ार रुपये राष्ट्रीय बचत पत्र बालिका के नाम से क्रय किए जाएंगे। इसका भुगतान निम्न प्रकार होगा। इस बालिका का कक, बालिका कक्षा छः में प्रवेश लेने पर दो हज़ार रुपये मिलेंगे, कक्षा नौ में प्रवेश लेने पर चार हज़ार रुपये मिलेंगे और कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश लेने पर पचहत्तर सौ रुपये मिलेंगे। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय, जय हिंद।